नमस्कार दोस्तों, बजट 2020 के तुरू बारत सरकार ने गोशना करी कि वो इस साल एक स्लैबरेट का नया स्ट्रक्चर अससी अटलाज को दे रहे हैं और अससी को यह चूस करने का option भी दिया है कि अससी नया स्लैबरेट में जाना चाता है या पुरान इस लैबरेट में रहना चाता है तो आज की इस वीडियो के थूँ मैं इसी question को celebrate paid employees के साथ relate करके रख रहा हूं क्योंकि celebrate paid employees को generally साल के शुरुवात में ही अपने employer को गोशना देनी पड़ती है कि वो किस प्रकार से अपना इस साल का contributions वगएरा करेंगे कैसे deductions claim करेंगे और उसी के अनुरूप फिर employee tedious deduct करने की बात करता है तो मैं इसी से संबंदित कुछ प्रश्ण आज की इस वीडियो के तुरू आपके सामने ले करके आ रहा हूं दोस्तों आज की वीडियो में जो मेरे मुख्य discussion के points है वो है what is new slab rate हाला कि आपकी knowledge में यह slab rate होगी लेकिन एक बार पुन है आपकी नजर से उसे दोडाना चाहता हूं what is old slab rate old slab rate क्या है सर तीसरी बात which deductions exemptions are denied if new slab rate is opted by the assessi चौथी बात online utility इस संदर्व में यदि कोई उपलब्द है तो वह हमारी जानकारी में होनी चाहिए ताकि हम उसका लाव उठाके comparison कर सके और final decision making तक पहुंच सके इसी संदर्व में सर CBD ने रिसेंटली एक सर्कुलर भी जारी किया है मैं उस सर्कुलर से संबंदित important बातें भी आपके सामने रखना चाहूंगा और final answer हमें यह निकालना है इस वीडियो को समझने से इस वीडियो के तुर जानने का हम प्रयास करेंगे तो दोस्तों सबसे पहले न्यूस लैबरेट क्या है जैसा मैंने आप से बुला कि बजट के तुरू यानि फिनेंस एक के तुरू इस बात को लेकर क्या आए है एक नया section 115 BAC income tax act 1961 में इंसर्ट किया गया है यदि आप फिलिकर देखिंगे तो इसमें जो जाई अपरिया यूफ रुपए तक और यहाई परह में आथकी सण रिखेंगे तो उसमें सीन निल रहे हैं न पर्रसाइन तक की इंकम पर 20 फन वारा यह उम्राग से पंद्राएग की इंकम पीच में अपको 25 परसेंट टेक्स देना है और फाइनली सर्यदी आपकी इंकम 15 लाग से उपर है तो आपको 30 परसंट रेट से टेक्स देना है अब हम यह जो नया लाग के ब्रेक्स पर टेक्स दे रहा है इसको कंपेर करते हैं कि पुरानी टेक्स रेट क्या थी पुराना स्लब रेट है दोस्तों जिसे मैं एग्जिस्टिंग श्लैबरेट भी कह सकता हूं यह उल्ड पर्संट टैक्स देना है पांट LAUD तक है तोटल इंकम यदि आपकी है तो आपको पांतलाग से उपर की टोटल इंकम पर बीस परसेंट टेक्स देना है और दसलाग से उपर आपको तीस परसेंट टेक्स देना है तो यह सर हमारी existing slab rate है मैं पुने दोरा हूंगा सर दोनों slab rate continue है पुरानी भी नई भी option अससी पर छोड़ा गया है कि अससी को कौन सा slab rate लेना उपयोख लगते हैं दोस्तों old slab rate और new slab rate को मदिनजर रखते हुए मैंने आपके सामने comparative tax position रखी है और यह tax position आपको दिखाएगी कि किस प्रकार से इस comparative tax position में नई slab rate में निकाली गई tax liability ज्यादा beneficial है किस प्रकार से सर आप देखे for an example यदि मैं यह मानता हूं कि एक अससी की total income 15,000,000 रुपे तक है यह इस particular chart में assumption है तो उसको नई slab rate में different difference slab rate पे 0, 5, 10, 15, 20 और 25% के हिसाब से जब tax liability लगेगी तो 15,000,000 रुपे तक की total income पर अससी को 1,87,500 का tax देना है इसी प्रकार से दोस्तों यदि पुरानी slab rate अससी आप्ट करता है तो उसे 15,000,000 की total income पर 2,62,500 का tax देना है यानि net saving अससी को 75,000 होगी और उसका average tax rate 12.5% पढ़ेगा nice slab rate में as compared to 17.5% यानि मोटा मोटी सीधे सीधे 15,000,000 की total income दोस्तों 5% के हिसाब से 75,000 रुपे का tax बचेगा इससे प्राइमा फिसाई ये लगता है कि new slab rate का जो system है वो beneficial है लेकिन ये एक प्राइमा फिसाई opinion है दोस्तों ऐसा जरू ये नहीं है कि आपको new slab rate ही कम tax rate देगा रादर मेरा मानना reverse है कि old slab rate बहुत सी परिस्तती होंगा आपको tax rate की हिसाब से जो calculation है वो beneficial वहाँ पर सिद्ध हो सकती है मैं इसी बात को आगे ले करके बढ़ूँ अपनी बात को आगे बढ़ाने से पहले आपके सामने सर ये बात रखना चाहता हूँ कि कुछ exemptions और deduction जो कि specifically अब नई रिजीम में यदि आप नया slab rate आप करते हैं तो आपको 115 BAC में नहीं मिलेगी यानि आपको समझना है कि आप नई slab rate में जाएंगे तो ये deductions आपको छोड़ने हैं और यदि आप पुराने रिजीम में रहेंगे तो आपको ये वाले particular tax rates को opt ये वाले particular deductions मिलते रहेंगे तो ये एक main comparison है सर जिसकी वज़े से आपका decision making important होगा क्या आप नई slab rate में जाते हैं या old slab rate में क्या क्या exemption deduction जो disallow हो रहे हैं सर नई slab rate में section 10 clause 5 leave travel allowance नहीं दिया जाएगा HR नहीं दिया जाएगा nice lab rate में बहुत सारे exempt allowances जो की notified है 10 clause 14 में जैसे child education allowance, uniform allowance, helper allowance ये भी नहीं मिलेंगे अगर आप nice lab rate आप करते हैं 10 clause 32 minor की जो income डेड़ जार रुपे तक की clubbing में आती है उसके लिए आपका exemption मिलती है वो भी nice lab rate आप करने पर नहीं मिलेगी standard deduction नहीं मिलेगा interest for self-occupied property दो लाख रुपे का तक का जो हम deduction क्लेम करते हैं वो भी nice lab rate आप करने पर आपको नहीं मिलेगा साथी साथ दोस्तों chapter 6 है कि कुछ deductions हैं वो भी specifically मना कर दिये गये हैं राधर कुछ की जगे मैं यह कह सकता हूँ दो deductions को छोड़के बागी सारे deductions chapter 6 है कि इन्होंने मना कर दिये जैसे ATC, ATCCC, जिसमें आप बोलें तो LIC contribution, PF contribution, PPF contribution, ELSS, tuition fees, home loan, principal payment, pension fund contribution, etc. इसी प्रकार से ATCCD1 में जो आपका NPS का contribution है या ATCCD1B में जो NPS का 50,000 का extra contribution का deduction हम लेते हैं वो भी नहीं मिलेगा health insurance premium, health check-up के खर्चे या medical खर्चों का जो deduction हम लेते ATD1B में वो हमें नहीं मिलेगा ATDD1B में medical treatment expenses नहीं मिलेंगे education loan का interest भी आपको यदि claimable है वो भी नहीं मिलेगा NICE LABORATE में ATG, ATGGA, ATGGB जैसे deductions नहीं मिलेंगे ATTTA में saving bank account का 10,000 रुपय तक का interest नहीं मिलेगा और ATU सर जो deduction for physical disability देता है उसका deduction विशेश परिस्तिती में ये भी deduction आपको नए SLABORATE आप करने पर नहीं मिलेंगे अब यहां दोस्तों एक comparative tax computation मैंने प्रिपेर करिये है जिससे आप इन दोनों SLABORATE के systems के अंतर को समझ पाएंगे कि मान लीजे SSC की total income में 15,000,000 रुपय नई SLABORATE में भी 15,000,000 और सलाबरेट में भी 15,000,000 करने का contribution करना चारा है और medical insurance का भी 15,000 रुपय का deduction अससी क्लेम करेंगा तो एक और सर नई SLABORATE में हमें कोई deduction स्टेंडर्ड डिड़क्शन सेल्फ ऑकबाइट हाउस परपड़ी का इंवेस्पेंट अंडर सेक्शन एटी सी इंवेस्पेंट अंडर एटी सीडी वन बी मेडिकल इंशूरेंस कोई नहीं मिलना कोई deduction नहीं मिलना लेकिन दूसरी और तो वहां मेरी टोटल एंकम नेट में दस लाग रुपह ही बचेगी अब आप देखिए सर टेक्स on टोटल एंकम ओल्ड रजीम में एक सब्चासी पांच सो है जबकि न्यू रजीम में एक बारा पांच सो है तो अससी को ओल्ड रजीम आप करने पे 75,000 रुपय का टेक्स र पर कैसे डिसाइड करूं कि क्या मुझे ओल्ड लेनी है या न्यूस लाबरेट तो मुटा मुटी एक बात तो निश्चित रूप से आप मानेंगे कि ओल्स लाबरेट उन लोगों के लिए बेनिफिशल है जो डिड़क्शन्स, कॉंट्रिबूशन्स या किसी प्रकार के रि इस लाबरेट बेनिफिशल लगता है लेकिन केवल ये उधारन आपको फाइनल आंसर तक पहुचने में मदद नहीं करेगा मैं आपको फाइनल आंसर देने की इससे आगे कोशिश करता हूँ अब ध्यान से देखिएगा दोस्तों भारत सरकार ने हमारी मदद के लिए अल्रेड़ी इस पर्टिक्लर लिंक पर यानि इंकम टेक्स इंडिया इफाइलिंग डॉवी डॉट इन पर एक टेक्स कैलकुलेटर अल्रेड़ी दे दिया है जैसे ही आप इस पर्टिक्लर लॉग कौन से डिदक्शन के लिए ओल्रेड के अंदर यदि आप यहां पर डाल देंगे और फाइनली आप यहां क्लिक करेंगे कंपर टेक्स अंडर एग्जिस्टिंग एंड न्यू रिजीम तो आपको एक फाइनल आउटकम लाकर करके मैं इस बात को यहां रखता हूँ सर आप देखेगा कि मान लीजे मैंने चूज किया कि मेरी एज बिलो 60 यह है यानि मैं नॉर्मल सिटीजन हूँ मेरी एस्टिमेटेड एनल इंकम साथ लाग पेंटाली सजार है और मैं एक लाग पचास हजार रुपय के एक्जंशन से दिनाए टेक्स और नियू रिजीम में आपको 38480 यानि अगर आप और रिजीम आप करते हैं तो आपको 5720 का टेक्स में बचत होगी अब मैं अपने एंप्लॉयर को इंफार्म कर सकता हूं कि ठीक है साब आप मेरे को और रिजीम में ही रहने दीजे मुझे नए रिजीम में जाने की कोई इच्छा नहीं है तो यह जो यूटिल्टी है सर यह बड़ी हल्फुल है आप इसका सहारा लें लेकिन इसके क्लेम करने में इसका बेनिफिट लेने में आपको एक बात ध्यान रखनी है कि आपको पहले अपनी ग्रॉस इंकम डालनी है और फिर आपको एस्टि करने जा रहे हैं तो यदि आप यह दो फिगर सही फिल अप करेंगे तो यूटि बहुत तक तक आपको सही आंसर देने में सहाया को दोस्तों CBDT ने रिसेंटली एक सर्कुलर इशू किया है रिकार्डिंग TDS तो बी डिड़क्टिड बाइंप्लॉयर विद रिस्पेक्ट तो नियूस लैबरेट उसकी हाइलाइट्स में एक करके आपके सामने रखता हूं यहां CBDT यह कह रही है कि लगम एंप्लॉय हुआइड से वर्फिशन पर सामने रखता हूं यह रिजीम को उप्र करना चाहते हैं यह आप क्या करें यूएं इंटीमेड तु यह रिएश पर इंटीमेशन फॉर इच प्रियूस फर इंटीमेशन देना पड़ेगा और ऐसी परिस्तिती में employer आपका deduction 115 BAC के हिसाब से करेगा यानि यदि आप intimation employer को नहीं देंगे तो employer old regime में आपके TDS काटेंगे यदि आप आगे बढ़कर कहते हैं intimation देते हैं Sir please deduct my TDS as per the old slab rate तभी employer old slab rate से आपका TDS deduct करेंगे दूसरी बाथ If such intimation is not made by the employee, employer shall make TDS जैसा मैंने पहले कहा Sir, कि employer पुनाने स्लाइबरेट से ही आपका TDS काटता रहेगा The intimation so made to the deductor shall be only for the purpose of TDS during the previous year and cannot be modified during that year दो बाते निकल करके आती हैं Sir यदि आप ऐसी कोई intimation अपने employer को देते हैं तो ये intimation TDS के purposes से होगी और आपने एक बार कह दिया employer को कि साथ मेरे को तो old scheme में नहीं रहना है यानि आपने option ले लिया कि मेरे को नए slab rate में जाना है तो वो option फिर आपका किसी और महीने में before completion of financial year modify नहीं कर सकते फिर employer आपका नए regime में ही TDS काटता रहेगा तो ये चीज आपको ध्यान से चूज करनी है कि क्या आप old rate में जा रहे हैं या new rate में जा रहे हैं दो और महपोन highlights हर इसी circular की however the intimation would not amount to exercising option in terms of subsection 5 of section 115 BAC of the act and the person shall be required to do so along with the return to be furnished under subsection 1 of 139 देखिए जो नया slab rate का system आया है sir 115 BAC section कहता है कि आपको अपनी return बरते समय अपने option को claim करना है यदि आप nice lab rate में जाना चाहते हैं अब यदि आप employee हैं तो आपने employer को option दे दिया कि साब मैं nice lab rate में जाना चाहता हूं तो आपका form 16 nice lab rate के हिसाब से बन जाएगा अब हो सकता है आपको finally यह दिखे कि नहीं साब मुझे तो old regime में जादा benefit था तो क्या आप अपनी return बरते समय है new regime से tedious कटने के बावजूद old regime में return बर सकते हैं यानि old slab rate का benefit ले सकते हैं बिलकुल ले सकते हैं sir नेकिन इसकी कुछ practical problems है क्योंकि income tax department employees के case में form 16 based return पर जादा जाता है तो आपके form 16 में कोई deductions claim नहीं होंगे जबकि आपके ITR में वो deductions claim होंगे तो सकता है कल income tax department आप से उससे समंदित proof वगरा मांगे through online processing of return तो आपको उस समय वो information देनी पड़ेगी तो वापस repeat करा हूं sir जरूरी नहीं है कि employer को आपने new regime के लिए बोल दिया तो आपकी return भी new regime पर बरेगी new regime आपके लिए employer के समय भी optional थी और ITR के समय भी optional है अगर आपने employer को नहीं बोला तो employer आपको old slab rate पर TDS काटेगा अगर आपने employer को बोला तो employer आपको new slab rate पर TDS काटेगा मान लीजे employer को आपने बोला और employer ने new slab rate पर TDS काटा पर return भरते समय आप old slab rate से return भरना चाते हैं बिलकुल भर सकते हैं sir कोई दिक्कत नहीं है Thus the option at the time of filing of return of income under subsection 1 of 139 could be different from the intimation made by such employee to the employer for the relevant previous year तो ये कुछ important बातें sir circular से related हैं जो मैंने आपके सामने रखी सबसे महत्पूर्ट प्रिस्ट कर इस वीडियो का कि final answer क्या दूँ should I opt for new slab rate और old slab rate मेरी प्राइमा फेसाई opinion ये कहती है sir कि यदि आपकी investments की habit है यानि आप ETC की investment करते हैं आप किराय के मकान में रहते हैं या आपने home loan ले रखा है आप medical insurance premium का contribution करते हैं आप NPS का contribution करते हैं और तो और छोड़िये sir यहाँ नई slab rate के system के अंदर आपको even standard deduction तक का benefit सरकार नहीं देना चाहिए तो मेरी प्राइमा फेसाई opinion है कि old slab rate ज़्यादा beneficial रह सकता है और यदि आप new slab rate opt करते हैं मैं मना नहीं करूंगा employer से तो आप finally अपनी tax liability को at the time of filing return assess कर सकते हैं कि मेरी old regime में क्या tax बन रहा है new regime में क्या tax बन रहा है जो आपको ultimately beneficial हो वह आप बरिये यानि employer को TDS के purposes से आपने slab rate चूज कर ली तो यह आपका final decision नहीं है आपका final decision उस दिन होगा जिस दिन आप return बरें हाँ एक बात मैं जरूर सजिस्स करूंगा आप उस utility को जो मैंने इस वीडियो में discuss करी उसको use करें आप आपके charter accountant या tax advisor की मदद जरूर लें so that he may be able to suggest you what should be your final slab rate option and accordingly you should decide तो मुझे जर वापस से मैं conclude करते से मैं कहना चाहूंगा कि मेरे को ऐसा लगता है कि यदि आपके investments हैं करते हैं आप तो आप employer को option old slab rate में ही रखिए new slab rate को option मत लीजे बाद में यदि आपको return मरते से में लगता है कि मुझे new slab rate ज्यादा beneficial है क्योंकि old slab rate में यदि आप चलते हैं अपने employer के साथ तो आपके सारे deductions की detail आपके form 16 पर दिखेगी हला कि form 16 फाइनल नहीं है लेकिन दोस्तों form 16 बहुत महत्पून दस्ता वेज़े आपकी return की processing के लिए तो मेरा suggestion है कि आप old slab rate system में चलें employer के साथ यदि आपकी कुछ भी investments की habit है तो और यदि आपकी investment habits नहीं है तो आप निश्चित रूप से आज ही new slab rate के लिए आप कर सकते हैं हाँ जिस दिन आप finally आप करेंगे return बरते समय उस दिन आपको देखना है यदि आपका tax access deducted है चाहे old rate से चाहे new rate से तो आपको refund मिलेगा और यदि short deducted है तो आपकी advanced tax payment की liability भी आ सकती है तो ये चीजें सर मेरी और से एक उत्तर के route में मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ finally दोस्तों मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहता हूँ मुझे सुनने के लिए मैं आशा करता हूँ ये वीडियो ऐसे employees के लिए जिनको अपने employers को TDS का option भरके देना है उनके लिए useful होगी और यदि आपके इस section से संबंदित इस particular aspect से संबंदित कोई प्रश्णों तो आप लिख सकते हैं मैं अपनी कोशिश करूंगा कि आपको उनका उत्तर दे पाओं बहुत-बहुत धन्यवाद चाहें